नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 2 नवंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आज का जो दिन है धनतेरस का दिन है। Brahmandsiddhi Astro परिवार की ओर से आप सभी को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। आज का जो दिन है मंगलवार का है। कृष्ण पक्ष की 12वीं तिथि है, नक्षत्र उत्तरा है, योग वैधृति है। दिन का जो करण है वो तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर दस मिनट से लेकर एक बजकर चौंतीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट से लेकर चार बजकर तेईस मिनट तक। यमगंड काल सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट से लेकर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर काम आरंभ बिल्कुल भी नहीं करना। आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कन्या राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले राशि है मेष राशि। मेष राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है वैसे देखा जाए तो जो भी आप काम करते हो उसके संदर्भ में कुछ अच्छे रिजल्ट्स आज के दिन आपको आ सकते हैं। खास करके जो मेष राशि के व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। जो व्यक्ति ऑलरेडी जॉब पर है उनके जॉब की काफ़ी अच्छी एप्रिसिएशन आज के दिन हो सकती है। अगर बिजनेस के बारे में कुछ आज नया शुरुआत करना चाहते हो तो आज के दिन आप शुरुआत कर सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कई आज के दिन बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उनके साथ आज आपकी हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, मेल जोल भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, घर के लोगों के साथ घूमना फिरना भी पसंद करोगे। आज आपके घर के लोगों के साथ हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। उनके लिए आज के दिन कुछ खर्चे वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बनती है और ये जो खर्चे हैं वो सकारात्मक होंगे, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा दिन आपके लिए बीत सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफ़ी बिजी डे आपके लिए साबित हो सकता है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आज आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के द्वितीय भाव में भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। पैसे के कुछ अच्छे लाभ वगैरह आज के दिन आपको मिल सकते हैं। जो सिंह राशि के व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब वगैरह मिलने की संभावना भाई आज के दिन काफ़ी अच्छी बनती है। आज आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो आपका कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनमें और आप में काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। अगर आप नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का दिन जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो लॉन्ग रन इफेक्ट में अगर आपने कोई ट्रेडिंग की है तो आज के दिन आपको उसके कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज के दिन काम के सिलसिले में कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार अगर आप जॉबलेस हो तो आज के दिन आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपको प्रत्यक्ष लाभ अच्छे मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। अगर आपने लाइफ के बारे में कुछ बढ़िया सोचा है तो उसके संदर्भ में कुछ इम्प्लीमेंटेशन के बारे में कुछ अच्छे चांसेस वगैरह आज के दिन आपको आ सकते हैं। उसी प्रकार घर परिवार के साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी आज के दिन आपको हो सकता है। घर परिवार के लिए आज के दिन कुछ खर्चे वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, दिन आपका काफ़ी अच्छा हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ, आपके द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार काम के सिलसिले में आपको आज के दिन कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है। अगर आप जॉब में हो तो आपके जॉब के आज के दिन एप्रिसिएशन भी काफ़ी अच्छी बन सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें आज और आप में काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जा सकती है। आप दोनों को ही कहीं बाहर घूमना फिरना भी आज के दिन हो सकता है। तो आज का जो आपका मूड है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। पैसे के बारे में कुछ अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना आज के दिन काफी अच्छी बन रही है। आपके काम के बारे में जो भी पेंडिंग काम है वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर की जो परिस्थितियाँ हैं वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। तो दोस्तों ये था दिनांक 2 नवंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।